तो लाइव शुरू हो गया होगा, मुझे लिंक शेयर करने दीजिए। लाइव तो शुरू हो गया होगा जितना मुझे लग रहा है। ठीक है, बस एक मिनट। हाँ हम्म हम्म बस एक बार चेक करने दीजिए, उसके बाद हम्म, ग्रुप तो ठीक है।
नोटिफिकेशन
तो व्हाट्सएप में भी आपको मैसेज भेज दिया हूँ लाइव का लिंक। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। ठीक है, हाँ, तो मेरा आवाज़ क्लियर आ रहा है ना? ठीक है, तो वहाँ पे लाइव में भी आवाज़ आ रहा होगा, एक बार देखने दो वहाँ पे क्या माइक ऑन है ना। हाँ, या वहाँ भी आ रहा होगा। ठीक है, तो कल हम लोग ये Development Circuit देख लिए थे, Development of Control Circuit हम लोग कल देख, इसका थोड़ा ये वाला सर्किट देखे थे। उसके बाद हम लोग नॉर्मल सिंपल Development Circuit देखे थे, सिंपल सर्किट, सिंपल का स्टार्टर का एक सिंपल सर्किट देखे थे हम लोग। ठीक है, तो अब हम लोग जा रहे हैं कि हमारा अगला वाला, ठीक है, हमारा अगला वाला जा रहा है। इसमें हम लोग आपको ये बताया था कल में कि इस वाले सेटअप में, एक मिनट, इस वाले सेटअप में क्या है कि अगर हमारा स्विच, यहाँ पे हम लोग नॉर्मल स्विच यूज़ कर रहे हैं, तो अगर पावर कट होगा और फिर से पावर रिस्टोर होगा तो आपका मोटर अपने आप ही ऑन हो जाएगा। और ऐसा, ऐसा ऑन होना, ऐसा ऑन होना, ऐसा, ऐसा ऑन होना हम मोटर के लिए थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। ठीक है, तो आ, और एक और प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि यहाँ पे कोई होल्डिंग सर्किट नाम का कुछ नहीं है, तो हमको जितना टाइम मोटर को ऑन करके रखना है उतना टाइम हमको ये स्विच, अगर यहाँ पे पुश बटन स्विच यूज़ करेंगे तो उतना टाइम हमको ये, ये स्विच पुश करके रखना पड़ेगा। ठीक है, तो ये सब जैसा,
स्क्रीन आप
सॉरी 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 स्क्रीन नहीं दिख रहा है ना आपको, वन मिनट, हाँ तो पहले बता देते यार, मैं भूल गया हूँ। नहीं नहीं नहीं, ठीक है? तो तो कल हम ये वाला सर्किट देखे थे, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है कि अगर पावर कट होगा, फिर से पावर रिस्टोर होगा तो ये मोटर अपने आप ही ऑन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा कोई मैकेनिज्म नहीं है जो रिस्टोर होने के बाद फिर से इसको अलग से ऑन करना पड़े। और इसमें एक और प्रॉब्लम क्या है कि अगर मैं पुश बटन स्विच यूज़ करूँगा तो मुझे जितना टाइम मोटर ऑन कर ऑन करके रखना है, उतना टाइम मुझे इसको होल्ड करके बैठना पड़ेगा। तो ये दोनों डिसएडवांटेजेस है इसमें, इसलिए इसको ओवरकम करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये थोड़ा होल्डिंग सर्किट के साथ एक सर्किट डिज़ाइन करेंगे ये वाला, ठीक है। तो आपको ये लेफ़्ट साइड दिख रहा होगा ये वाला, ठीक है। तो हम लोग ये ऐसा एक और स्टार्टर बनाएँगे, ये इसका थोड़ा इम्प्रूव्ड वर्जन है। तो इसमें आप देख सकते हैं ये तो हमारा कॉन्टैक्टर है, ठीक है। तो इसको अगर सप्लाई मिलेगा तो मोटर को ऑन करेगा, सप्लाई नहीं मिलेगा तो मोटर को ऑफ करेगा। और यहाँ पे ये जो है ये हमारा ओवरलोड रिले है, ठीक है। तो अगर कुछ ओवरलोड आएगा तो तुरंत वो स्विच ऑफ कर देगा। उसके बाद ये हमारा स्टार्टिंग बटन है, ये पुश बटन है आपका, on on push button switch है, ठीक है। ये ऑन पुश बटन स्विच है। उसके बाद ये वाला आपका क्या है, ऑफ पुश बटन स्विच है, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं, इसमें हम लोग क्या किए कि पहला वाले में हमारा कोई स्टॉप के लिए कोई पुश बटन स्विच नहीं था, तो यहाँ पे हम लोग क्या किए, एक स्टॉप का बटन हम लोग बना के रखे। तो अब इसमें क्या होगा देखिए, इसमें ये थोड़ा इसमें हम लोग क्या किए, एक स्टार्ट और एक स्टॉप का अलग अलग बटन हम लोग बना के रख लिए। तो जैसे मुझे मोटर ऑन करना है तो मैं क्या करूँगा, ये स्टार्ट वाले स्विच को मैं क्या करूँगा, पुश करूँगा, ठीक है। जैसे मैं स्टार्ट वाला स्विच को पुश करूँगा तो ये सर्किट क्या होगा, क्लोज होगा। जैसे सर्किट क्लोज होगा तो हमारा मोटर को क्या आ जाएगा, सप्लाई, कॉन्टैक्टर को क्या मिलेगा, सप्लाई मिलेगा। जैसे मेरा कॉन्टैक्टर को सप्लाई मिला तो मेरा कॉन्टैक्टर क्या करेगा, मोटर को ऑन कर देगा, ठीक है। उसके बाद जब मुझे ऑफ करना है तो मैं ऑफ बटन प्रेस करूँगा। तो जैसे मैं ऑफ बटन प्रेस करूँगा तो ये मेरा सर्किट जो है वो क्या हो जाएगा, इसको सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा, क्योंकि यही से सब सर्किट मेरा कट हो जाएगा। तो जब मेरा कॉन्टैक्टर को सप्लाई नहीं मिलेगा तो मेरा मोटर क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा स्टार्टर का सर्किट है, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा स्टार्टर का सर्किट है। लेकिन यहाँ पे भी हम हमको एक चीज़ क्या है कि यहाँ पे हम लोगों को होल्ड करके रखना पड़ेगा, नहीं तो हमको ऐसा पुश बटन स्विच रखना यूज़ करना पड़ेगा जो एक बार पुश करने के बाद वो उसी पोजीशन में रहे, ठीक है। ऐसा हम लोग पुश बटन स्विच में अगर स्प्रिंग को रिप्लेस करके हमको, आपको कल बताया था कि हमारे पास कोई भी पुश बटन स्विच हो तो ये मेरा पुश बटन स्विच है, ठीक है। तो ये मेरा पुश बटन स्विच है, जब इसके ऊपर फोर्स लगाऊँगा तो ये कॉन्टैक्ट तो क्लोज करेगा, जैसे इसके ऊपर फोर्स निकाल दूँगा तो फिर से अपना पोजीशन में आ जाएगा। लेकिन अगर हमको ऐसा सर्किट इंप्लीमेंट करना है तो यहाँ पे जो पुश बटन स्विच यूज़ करूँगा वो ऐसा स्विच यूज़ करेगी, जब मैं पुश करूँगा तो ये नीचे जाके कॉन्टैक्ट तो क्लोज करेगा। जब तक मैं स्टॉप बटन नहीं प्रेस करूँगा, ठीक है, जब तक मैं स्टॉप बटन नहीं प्रेस करूँगा तब तक ये पुश बटन स्विच उसी पोजीशन में रहे। जैसे मैं स्टॉप बटन पुश पुश करूँगा तो ये भी ऊपर आ जाए। तो ऐसा पुश बटन स्विच है यहाँ पे। एक बार मैं ये सब हटा दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारे पास एक स्टार्ट का बटन है यहाँ पे, ठीक है। तो ये स्टार्ट बटन ऐसा है कि जब आप प्रेस करेंगे तो ये स्टार्ट बटन नीचे आ जाएगा, फिर से वो पीछे नहीं आएगा, ऐसे ही नीचे आके ऐसे ही रह जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से अपना ओरिजिनल पोजीशन में तब जाएगा जब हम लोग स्टॉप बटन पुश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सर्किट कैसे काम कर रहा है तो आपको सिंपल से समझ में आएगा कि यहाँ पे देखिए जब मैं स्टार्ट बटन दबाऊंगा तो ये बटन आगे जाके यहाँ पे रह जाएगा और हमारा पूरा सर्किट बन गया। तो हमारा कॉन्टैक्टर को क्या हो रहा है, सप्लाई मिल रहा है। जैसे ही मेरा कॉन्टैक्टर को सप्लाई मिल रहा है, मेरा कॉन्टैक्टर क्या करेगा, मोटर को ऑन करेगा। उसके बाद जब मैं यहाँ आके ऑफ बटन दबाऊंगा तो ये मेरा कॉन्टैक्टर ऑफ बटन दबाऊंगा तो देखिए ऑफ बटन दबाऊंगा तो यहाँ से मेरा सर्किट क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। जैसे यहाँ से मेरा सर्किट ब्रेक हो जाएगा, ये बटन अगर दबाई हो लेकिन ऑलरेडी यहाँ से सप्लाई ब्रेक हो गया तो कॉन्टैक्टर को क्या होगा, सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा। तो मेरा कॉन्टैक्टर क्या करेगा, मोटर को ऑफ करके रखेगा। तो ये एक सिंपल सा मैकेनिज्म है, लेकिन इसमें अभी भी मैं कुछ होल्डिंग सर्किट के बारे में इन सब के बारे में नहीं बताया हूँ, ठीक है। मैं एक सिंपल सा सर्किट बताया हूँ जिसमें मैं पुश बटन यूज किया हूँ, ठीक है। अगर मैं स्टार्ट को प्रेस करूंगा तो मेरा सर्किट पूरा क्लोज हुआ तो कॉन्टैक्टर को सप्लाई मिला, मेरा मोटर ऑन हो गया। और जब मैं off button stop button press करूंगा, अगर यहाँ स्टार्ट बटन प्रेस है तब भी अगर मैं स्टॉप बटन प्रेस करूंगा सर्किट यहाँ से ओपन हो जाएगा। अगर यहाँ से बना भी है सर्किट लेकिन यहाँ से सर्किट ओपन हो जाएगा तो मेरा कॉन्टैक्टर को सप्लाई नहीं मिलेगा और ये मोटर को ऑफ कर देगा। एक सिंपल सा सर्किट है ये, ठीक है। इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। तो इतना समझ में आया आपको? इसमें मैं अभी इसका आगे वाले हमको पढ़ना है, ये सिर्फ आपको थोड़ा इंटरेक्शन के लिए है। तो इसका आगे वाला देखिए, इसमें आपको मैं दिखाऊंगा कैसे आपका होल्डिंग सर्किट काम करेगा या वो कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें फिर से यहाँ पे मेरा क्या है, ये एक स्टॉप बटन है, ठीक है। यहाँ पे मेरा क्या है, एक स्टॉप बटन है, और यहाँ पे मेरा क्या है, एक स्टार्ट बटन है, और ये मेरा क्या है, एक होल्डिंग कॉन्टैक्ट है, ठीक है। ये एक होल्डिंग कॉन्टैक्ट है, और यहाँ पे मेरा ओवरलोड रिले है, और ये मेरा कॉन्टैक्टर है, ठीक है। तो अब क्या होगा, जैसे ही मैं स्टार्ट बटन प्रेस करूंगा, ये नॉर्मल पुश बटन स्विच है, जैसे ही मैं स्टार्ट बटन दबा स्टार्ट बटन को दबाऊंगा तो ये सर्किट, जब ये सर्किट काटे ऐसा बंद करेगा, जब ये वाला बटन आगे दबेगा तो ये वाला भी क्या होगा, आगे दबेगा। तो यहाँ पे आप देखिए सर्किट में क्या होगा, ऐसा क्लोज होगा और सर्किट ऐसा भी क्लोज होगा। और मेरा सर्किट यहाँ पे स्टार्ट बटन क्लोज हुआ और स्टार्ट बटन के साथ यहाँ आपका M1 भी क्लोज हुआ, ठीक है। और यहाँ पे ऑलरेडी स्टॉप बटन पहले से नॉर्मल क्लोज में ही रहेगा और यहाँ पे मेरा कॉन्टैक्टर है। तो अब आप देख सकते हैं कॉन्टैक्टर को क्या हुआ, जब आप स्टार्ट बटन दबाए तो सर्किट मेरा यहाँ से भी बंद हुआ और साथ साथ यहाँ M1 मेरा कॉन्टैक्ट जो M1 है वो भी बंद हो गया। तो अब मेरा कॉन्टैक्टर को क्या हुआ, सप्लाई मिला, ठीक है। ये मेरा कॉन्टैक्टर M है तो इसको सप्लाई मिला, तो ये कॉन्टैक्टर क्या करेगा, मेरा मोटर को ऑन करेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ से प्रेशर निकाल भी दूंगा, अगर ये स्विच यहाँ से ओपन भी हो जाएगा, लेकिन ये ओपन नहीं होगा ना, तो आपका सप्लाई क्या होगा, इससे ऐसा बना रहेगा, ठीक है। मैं फिर से एक बार ड्रा करके दिखा रहा हूँ। देखिए क्या हो रहा है, पहले मैं क्या किया हूँ, ये दो सेकंड के लिए, बस दो सेकंड के लिए मैं बटन ऐसा दबाया हूँ, रिलीज किया हूँ। जब मैं बटन दबाया हूँ तब क्या होगा कि यहाँ पे मेरा ऑलरेडी स्टॉप बटन क्लोज है और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, जब मैं बटन दबाया था तो यहाँ पे क्लोज हुआ और उसी समय पैरेलली यहाँ M1 भी आपका क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे मेरा कॉन्टैक्टर है, ठीक है। तो इस समय देखिए जब मैं दो सेकंड के लिए इस बटन दबाया हूँ तब ये बटन इस यहाँ भी क्लोज किया, यहाँ भी क्लोज किया, तो मेरा कॉन्टैक्टर को सप्लाई मिला, मेरे कॉन्टैक्टर मोटर को ऑन किया, ठीक है। दो सेकंड का मैं यहाँ पे प्रेशर निकाल दिया हूँ तो ये बटन पीछे हो जाएगा, तो यहाँ से कॉन्टैक्ट ब्रेक हो गया, लेकिन तब भी ये पीछे नहीं होगा, ठीक है। ये तभी पीछे होगा जब आप स्टॉप बटन दबाओगे। तो मेरा सप्लाई क्या होगा, इससे ऐसा आएगा, ऐसा आके इसमें जाएगा, इससे आएगा। तो अभी भी देखिए अगर मैं स्टॉप बटन रिलीज भी कर दूंगा बिना प्रेस किए, तब भी क्या होगा, यहाँ का सर्किट ब्रेक होगा, लेकिन पैरेलली M1 हमारा कॉन्टैक्ट अभी भी क्लोज करके रखा हुआ है, तो हमारे कॉन्टैक्टर को अभी भी सप्लाई मिल रहा है, तो इसकी वजह से मेरा कॉन्टैक्टर क्या होगा, अभी भी ऑन में ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद जब मैं स्टॉप बटन दबाऊंगा तो मेरा सर्किट यहाँ से ब्रेक होगा। जब सर्किट यहाँ से ब्रेक होगा, इस अगर ये कॉन्टैक्टर मेरा बंद भी हो लेकिन सर्किट इसको ऊपर कट हो गया, तो यहाँ से कट हो गया, तो ये बंद हो या खुला हो कोई मतलब नहीं, इसको सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा। तो ये मेरा कॉन्टैक्ट मेरा मोटर को क्या कर देगा, ऑफ कर देगा, ठीक है। तो जब यहाँ से सर्किट को सप्लाई मिलना बंद हो गया, ये भी क्या हो जाएगा, अपना पुराना पोजीशन में पीछे आ जाएगा, ठीक है। तो ये एक छोटा और छोटा एक और एक टाइप है, ये वाला समझ में आया? फिर से बताऊं, बाकी लोगों को भी आया?
यस सर आ गया।
ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा, जब आप स्टार्ट बटन दबा रहे तो ये भी बंद हो रहा है, ये भी बंद हो रहा है। उसके बाद जब आप स्टार्ट बटन को दबाना बंद निकाल दिए तो ये ब्रेक हुआ, लेकिन ये ब्रेक नहीं हुआ, तो जो भी सप्लाई आ रहा है वो ऐसा इससे इसको जा रहा है, ठीक है। उसके बाद जब मैं स्टॉप बटन दबाऊंगा तो ये इसके ऊपर ब्रेक कर देगा। जब स्टॉप बटन इसके ऊपर ब्रेक कर देगा तो इसको सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा और ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, इस सर्किट में एक पुश बटन को पकड़ के रखने वाला सिस्टम हम लोग ने सॉल्व कर लिया, ठीक है? क्योंकि मैं आपको बताया था पुश बटन को हम लोगों को होल्ड करके रखना पड़ रहा है, उसको मैं सॉल्व किया हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरा एक होल्डिंग कॉन्टैक्ट काम कर रहा है। ये होल्डिंग कॉन्टैक्ट क्या करेगा, अगर मेरा स्टार्ट बटन रिलीज़ भी कर देंगे लेकिन ये अभी भी होल्ड करके रखेगा। जब कब तक होल्ड करके रखेगा, जब तक स्टॉप बटन ना प्रेस किया हो। जिस टाइम तुम स्टॉप स्टॉप बटन प्रेस करोगे तो उस समय इसके ऊपर कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा, तो ये पूरा क्या हो जाएगा, सेटअप बंद हो जाएगा। जब स्टॉप बटन दबाओगे तब ये भी रिलीज हो जाएगा, ठीक है? तो ये आपका दूसरा एग्जाम्पल है, लेकिन अभी भी इसमें मैं मैं जितने भी प्रॉब्लम्स है वो सब रेक्टिफाई कर लिया हम लोग। इसमें एक और चीज़ आप देखिए, इसमें एक और चीज़ आपको ये देखना है कि अब अब लाइट कट जाएगा तो फिर से लाइट आएगा तो ये उस प्रॉब्लम को रेक्टिफाई कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मान लीजिए मेरा लाइट कट गया, ये आपका होल्डिंग सर्किट है, जब तक इसको सप्लाई मिलेगा तब तक ये कॉन्टैक्ट को क्लोज करके रखेगा। जब तक अगर सप्लाई ऊपर से या यहाँ से वायर से सप्लाई बंद हो जाएगा तो यह फिर से अपना नॉर्मल पोजीशन में पीछे आ जाएगा। जब स्टार्टिंग दबाता हूँ तो स्टार्टिंग दबाता हूँ तो ये इसको जबरदस्ती दबा के इसको प्रेस कर देगी। एक बार प्रेस करने के बाद ये ऐसे होल्ड करके रखेगा। और क्यों होल्ड करके रखेगा? क्योंकि इसको सप्लाई मिल रहा है ऊपर से बार बार। लेकिन अगर मैं स्टॉप बटन दबाऊँगा तो इसको ऊपर से सप्लाई मिलना बंद हो गया तो होल्ड करना नहीं, होल्ड नहीं करेगा अब। वैसे अगर यहाँ से सप्लाई नहीं मिला, मान लो मेरा लाइट कट गया तो यहाँ से सप्लाई बंद हो गया तो तब भी ये क्या हो जाएगा, फिर से पीछे आ जाएगा। उसके बाद फिर से जब लाइट आएगा लेकिन मोटर ऑन नहीं होगा क्योंकि ये कॉन्टैक्ट फिर से पीछे आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें हम लोग दोनों प्रॉब्लम रेक्टिफाई कर लिए थे। पहला प्रॉब्लम हमको क्या है कि जितना टाइम ऑन में रखना है उतना टाइम हम लोगों को क्या करना है, पुश बटन को पकड़ के रखना था, होल्ड करके रखना था, लेकिन उसको मैं एलिमिनेट किया हूँ। कैसे? जैसे मैं पहला स्टार्ट बटन प्रेस कर रहा हूँ, स्टार्ट बटन इसको क्लोज कर रहा है, साथों साथ इसको भी दबा के क्लोज करवाएगा। उसके बाद जैसे ये क्लोज हुआ, सप्लाई इसमें और इसमें दोनों से होके कॉन्टैक्टर को जा रहा है, तो जैसे ही होल्डिंग सर्किट को सप्लाई जा रहा है तो होल्डिंग सर्किट होल्ड करके रखेगा, ठीक है। तो उसके बाद अगर मैं सब यहाँ से दबाना रिलीज भी कर दिया हूँ, होल्ड कर, होल्ड बटन होल्ड करके रखा है, इसलिए मेरा कॉन्टैक्ट क्या होगा, इधर से ऐसा कॉन्टैक्टर को सप्लाई मिलता रहेगा। अब मुझे बंद करना है तो जब मैं स्टॉप बटन दबाऊँगा, होल्ड करके बेचारा होल्ड करने का कोशिश करेगा, लेकिन इसके ऊपर ही मेरा सर्किट ब्रेक हो जा रहा है, तो होल्ड का होल्ड का होल्डिंग सर्किट को यहाँ पे करंट नहीं मिल रहा है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, फिर से पीछे आ जाएगा, यहाँ पे भी कॉन्टैक्ट ओपन कर देगा। और अगर मान लीजिए स्टार्ट दबा दिया हूँ, होल्डिंग सर्किट होल्ड हुआ और सप्लाई कर रहा है कॉन्टैक्टर को, कॉन्टैक्टर मेरा मोटर को ऑन में करके रखा हुआ है। अब मान लो यहाँ पे लाइट कट गया, जब यहाँ पे लाइट कट गया तो होल्डिंग सर्किट को फिर से करंट नहीं मिलेगा, तो होल्डिंग सर्किट क्या हो जाएगा, अपना कॉन्टैक्ट को पीछे कर लेगा। उसके बाद फिर से जब यहाँ पे लाइट आएगा लेकिन होल्डिंग सर्किट यहाँ पे पीछे हो गया तो मेरा मोटर सडनली लाइट आने की वजह से ऑन भी नहीं होगा। तो हमने ये दोनों प्रॉब्लम्स को क्या कर दिए, रेक्टिफाई कर लिए, ठीक है। तो समझ में आया?
क्या हुआ, डाउट है क्या कुछ? डाउट है या?
No sir no sir.
ठीक है ठीक है। तो लेकिन हम एक और एडवांस सर्किट में जाएँगे, वो इसलिए जाएँगे कि इसमें देखिए, इसमें क्या हो रहा है, मेरा मोटर ऑन है या ऑफ है, इसके लिए यहाँ पे कोई इंडिकेटर नहीं है, ठीक है। तो मैं एक, एक इंडिकेटर भी चाहता हूँ, तो इसलिए हम क्या करेंगे, एक और सर्किट में जाएँगे, ठीक है। एक और सर्किट में क्या होगा, सेम इसके जैसे ही है, जैसे आप स्टार्ट बटन दबाएँगे तो स्टॉप बटन इसको भी आगे कर देगा और साथों साथ इसको भी आगे कर देगा, ठीक है। तो उसके बाद मैं स्टॉप बटन रिलीज कर दूँगा तो ये रिलीज नहीं होगा क्योंकि इसको सप्लाई मिल रहा है कंटिन्यूसली, और ये भी रिलीज नहीं होगा क्योंकि ये भी होल्डिंग कॉइल जैसा है, इसको भी सप्लाई मिल रहा है, ठीक है। ये दोनों तभी पीछे हो जाएँगे जब इन दोनों को सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा। तो इस दोनों को सप्लाई तब नहीं मिलेगा, अगर मैं स्टॉप बटन दबाऊँगा तो यहाँ से सर्किट कट जाएगा तो इसको सप्लाई नहीं मिलेगा, तो ये पीछे होगा। तो जब ये पीछे हो जाएगा उसके साथ साथ ये भी पीछे हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं, एक और कंडीशन क्या है कि अगर मेरा लाइन से ही सप्लाई कट गया तो तब भी इसको सप्लाई नहीं मिलेगा, ये पीछे हो जाएगा और साथ साथ ये भी पीछे हो जाएगा। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस वाले में एम टू में मैं क्या किया हूँ, नीचे एक इंडिकेशन लैंप लगाया हूँ, ठीक है। नीचे मैं क्या किया हूँ, एक इंडिकेशन लैंप लगाया हूँ। जैसे मैं स्टार्ट बटन दबाया हूँ तो ये सर्किट क्लोज हुआ, ये भी सर्किट क्लोज हुआ, तो ये सर्किट क्लोज हुआ तो मेरा इंडिकेशन लैंप को क्या हुआ, सप्लाई मिल गया। तो मेरा इंडिकेशन लैंप क्या होगा, जलना शुरू हो जाएगा। तो जैसे मैं स्टॉप बटन दबाया हूँ तो ये कॉन्टैक्टर ओपन हो जाएगा, ये भी ओपन हो जाएगा क्योंकि सप्लाई मिलना बंद हो गया। तो जब ये ओपन हो जाएगा तो मेरा मोटर बंद हो जाएगा, और जब ये ओपन हो जाएगा तो मेरा स्विच भी, मेरा लैंप भी जलना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखिए, जब ये ऑन था तो ये भी ऑन था, तो इस वजह से ये ग्लो कर रहा था, तो वो दिखा रहा है कि मेरा मोटर ऑन में है। जब यहाँ से मैं ऑफ किया हूँ तो ये भी ऑफ हुआ, ये भी ऑफ हुआ, तो तब ये भी ऑफ होके दिखा रहा है कि मोटर मेरा ऑफ है। अगर सप्लाई भी कट गया तब भी ये भी ऑफ होगा, ये भी ऑफ होगा, तो फिर से मेरा मोटर लैंप जलना बंद हो जाएगा। तो ऐसा हम लोग क्या करेंगे, इंडिकेशन, इंडिकेशन लैंप भी यूज कर सकते हैं, एक और होल्डिंग सर्किट यूज करके, ठीक है। एक बार मैं फिर से ऊपर ऊपर लाल कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए, जब मैं स्टार्ट बटन प्रेस करूंगा तो ये भी बंद होगा, ये भी बंद होगा। तो जब ये बंद हुआ तो कॉन्टैक्टर को सप्लाई मिला और कॉन्टैक्टर मोटर को ऑन किया। जब ये बंद हुआ इंडिकेटर को सप्लाई मिला और इंडिकेटर मेरा ऑन हो गया, मतलब वो दिखा रहा है कि मोटर ऑन है। उसके बाद जब मैं यहाँ, उसके बाद इसको मैं रिलीज भी करूँगा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इसको अभी भी करंट मिल रहा है ऊपर से। और जब मैं स्टॉप बटन प्रेस करूँगा तो यहाँ से सर्किट जब ब्रेक हो जाएगा, इसको सप्लाई नहीं मिलेगा, तो ये भी ओपन हो जाएगा और ये भी ओपन हो जाएगा। जब ये ओपन हो जाएगा मोटर को ऑफ कर देगा, साथों साथ ये भी ओपन हो गया तो लैंप को भी क्या कर देगा, ऑफ कर देगा। तो एक इंडिकेशन है कि लैंप नहीं जल रहा, मतलब मोटर ऑन नहीं है।
और एक और कंडीशन क्या है कि अगर मेरा सप्लाई ही बंद हो गया, तब भी इसको सप्लाई नहीं मिलेगा, ये ओपन हो जाएगा और ये भी ओपन हो जाएगा। तो तब मेरा कॉन्टैक्टर बंद हो जाएगा और साथ साथ ये ओपन हुआ तो मेरा लैम्प भी बंद हो जाएगा। तब भी ये इंडिकेशन दिखाएगा कि मोटर ऑन नहीं है। तो ये छोटा सा एक और एग्जाम्पल है, बहुत आसान है। स्टार्ट बटन दबाओ, ये और ये भी क्लोज होगा तो ये क्लोज होकर कॉन्टैक्टर को सप्लाई देगा, ये क्लोज होकर लैंप को जलाएगा। तो कॉन्टैक्टर मोटर को ऑन करके रखा है, लैंप इंडिकेट कर रहा है कि मोटर ऑन है। उसके बाद जब इसको रिलीज भी करेंगे तब भी ये ऑन में ही रहेगा, ये भी ऑन में ही रहेगा। उसके बाद जब यहाँ से ऑफ स्टॉप दबाएँगे तो इसको सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा, साथों साथ इसको भी सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा, तो मेरा मोटर ऑफ होगा और इसके साथ साथ लैम्प भी ऑफ होगा। तो इंडिकेशन है कि मोटर ऑफ है। उसके बाद अगर सप्लाई भी बंद हो जाएगा तो ये भी पीछे हो जाएगा, ये भी पीछे हो जाएगा, तो तब भी ये ऑफ कर देगा मोटर को और ये इंडिकेशन भी ऑफ होकर दिखाएगा कि मोटर मेरा ऑफ है। तो ये छोटा सा एक और एग्जाम्पल है, ठीक है। मैं तीनों आपको इस Development Circuit में मैं सब आपको मोटर के एग्जाम्पल लेके समझाया हूँ। सबसे पहला मैं क्या किया हूँ, नॉर्मल स्टार्टर का सर्किट दिखाया हूँ, उसमें ना तो कोई होल्डिंग सर्किट है, कुछ नहीं है, नॉर्मल स्विच है। उसके बाद मैं आपको एक एडवांस वाला दिखाया हूँ, उसमें स्टार्टिंग और स्टॉप वाला है। उसके बाद एक और है, उसमें होल्डिंग सर्किट भी है। उसके बाद एक और है, होल्डिंग सर्किट के साथ साथ इंडिकेशन लैम्प भी है, ठीक है। समझ समझ में आया?
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, समझ में नहीं आया तो पूछ लिया करिए, ठीक है। तो उसके बाद हम लोग जाएँगे मोटर को रिमोटली कैसे ऑपरेट कर सकते हैं। ये अभी तक जो भी स्टार्टर दिखाया था उसमें आप देख सकते हैं कि मेरा जो भी स्टार्ट स्विच है, स्टॉप स्विच है या जो भी स्विच है मेरा, वो सारे स्विचेस मोटर के पास ही है। ये जो सर्किट है ये पूरा मोटर के पास है, ठीक है। तो ये सब मोटर के पास है। लेकिन मुझे अब ऐसा सर्किट बनाना है जिसमें मुझे रिमोट लोकेशन से, मतलब ऐसा सर्किट, कंट्रोल सर्किट बनाना है कि मैं मोटर के पास जाके भी ऑन ऑफ दबा के ऑन कर सकूँ, या मैं कोई और दूर से एक और रूम में बैठ के भी ऑन ऑफ दबा के मोटर को ऑन ऑफ कर सकूँ। तो मुझे एक रिमोट ऑपरेशन चाहिए और साथ साथ लोकल ऑपरेशन भी चाहिए, ठीक है। मुझे अब क्या चाहिए, आपको नॉर्मल लोकल ऑपरेशन, ये, ये सब आपका लोकल है, मतलब मोटर के पास जाके स्टार्टर को दबा के ऑन ऑफ करना, ठीक है। अब हम लोगों को रिमोट ऑपरेशन चाहिए। रिमोट ऑपरेशन मतलब हाँ ऑब्जेक्टिव होगा आपका एग्जाम, तब इसमें से नहीं पूछेंगे, ऊपर से पूछेंगे, जहाँ से क्वेश्चन बन पाएगा वहीं से पूछेंगे। पुश बटन स्विच उन सब में जिसमें से क्वेश्चन बन पाएगा उसी में से पूछेंगे।
नहीं तो सिंबल्स हाँ सिंबल से भी पूछेंगे कि क्रॉस कंडक्शन का सिंबल दिखाइए, चार सिंबल्स देंगे। अरे पहले वो डिसाइड तो होने दो। अभी अभी कुछ है नहीं, उसके लिए अलग से एक सर्वर बनाना पड़ेगा ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाने के लिए। मैंने आप I R T का अपना वेबसाइट ही सही से काम नहीं करता, सर्वर क्या बना पाएँगे? उम्मीद उम्मीद तो नहीं है, देखो, देख क्या करेंगे, देखते हैं, ठीक है? तो आपको कॉलेज को बुरा नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे जो हालत है वो बता रहा हूँ, ठीक है? तो क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाना है तो ये लोग कुछ और सॉफ्टवेयर लेना नहीं चाहते तो जो उनको खुद से बनाना है तो वो इतना आसान नहीं है। देखो क्या करेंगे। ऑब्जेक्टिव होगा तो आपको ही आसान होगा, क्योंकि कोई किसी को भी इतना टाइम नहीं रहेगा कि आपके लिए अलग से क्वेश्चन डिज़ाइन करे। तो मुझे इतना तक वो यकीन है कि आप आ, जो आपका एग्ज़ाम एग्ज़ाम में आते हैं उसी को कहीं से उठा उठा के आपको क्वेश्चन पेपर बना देंगे, ठीक है? चलिए कोई बात नहीं, जैसे भी हो आपको आसानी होगा, जैसे पता चलेगा तो मैं भी आपको बताऊंगा क्वेश्चन कैसे बनेगा, नहीं तो मैं आपको एक छोटे छोटे मैं आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम्स करवा दूंगा, ठीक है? टेंशन मत लीजिए, ऑनलाइन एग्ज़ाम मैं करवाऊंगा आपको, ऑब्जेक्टिव्स का ही करवाऊंगा, ठीक है? हाँ मेरे पास तो सर्वर है, मैं अपना सर्वर में ही आपको एक ऑनलाइन एग्ज़ाम, जो आपका Circuit Adda है ना, जो मेरा चैनल है ना, तो उस, उसी नाम से एक वेबसाइट होगा Circuit Adda dot in. तो ये मेरा खुद का वेबसाइट है, मेरे पास खुद का सर्वर है, तो इसमें मैं एक सेपरेट लिंक बनाऊंगा ऑनलाइन एग्ज़ाम्स के लिए और मैं आपको अलग से ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाऊंगा ताकि आपको प्रैक्टिस भी हो जाएगा, ठीक है? टेंशन मत लीजिए कि अरे यार सब सारा ऑनलाइन एग्ज़ाम ये रहे तो सेशनल उसी से देंगे, ऐसा कुछ नहीं है, आपको प्रैक्टिस होगा, नंबर कम ज़्यादा भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है? आपको जितना आता है उतने में आप एग्ज़ाम दीजिए, ठीक है? मैं बताऊंगा एडवांस में एक हफ्ते पहले, जैसे ये चैप्टर पहला चैप्टर ख़त्म होगा ना आपका, जैसे आपका पहला चैप्टर शायद अगला मंडे को ख़त्म हो जाएगा, तो जैसे ही आपका पहला चैप्टर ख़त्म होगा तो इसमें से एक ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा बीस मार्क्स का, इसमें बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, तीस मिनट का टाइम मिलेगा, ठीक है? मैं आपको बोला था ना यार उस दिन संडे को भेजूंगा यार, दोनों हफ्ते का मिला के। मैं उस दिन बोला था कि संडे को मैं आपको नोट्स भेजूंगा पूरा मिला के, ठीक है? तो ये जैसे ये चैप्टर, ये टॉपिक खत्म हो जाएगा पहला चैप्टर, तो मैं एक एग्ज़ाम लेंगे, एक ऑनलाइन एग्ज़ाम जिसमें बीस क्वेश्चन रहेंगे, बीस नंबर का और तीस मिनट का टाइम दूंगा, ठीक है? तो आपको सिर्फ उसमें लॉगिन करना है और आपको अपना एग्ज़ाम देना है, ठीक है? मैं आपको उसका डेमोन्स्ट्रेशन दिखा दूंगा। तो अभी मैं बनाया नहीं हूँ, मैं एक बार वेबसाइट बनाने के बाद मैं आपका एग्ज़ाम लूँगा उसमें, ठीक है? तो एक बार आपको इसमें लॉगिन आईडी पासवर्ड बना ले बना लेंगे, ऐसा सिस्टम बनाऊंगा जिसमें आप लॉगिन आईडी पासवर्ड एक बार बना लीजिए, उसके बाद बाकी भी एग्ज़ाम्स के लिए वही लॉगिन आईडी पासवर्ड होगा, ठीक है?
तो मैं बनाऊँगा तो बताऊँगा अभी, ठीक है? अभी ये चैप्टर खत्म होने दीजिए। इस हफ़्ते मेरे पास बहुत प्रोजेक्ट्स है तो इस हफ़्ते तो नहीं बना पाऊँगा वेबसाइट। थोड़ा फ्री होने के बाद मैं वेब सर्वर में बैठ के करना पड़ेगा मुझे, ठीक है? तो मैं एग्ज़ाम करवाऊँगा आपको, ताकि अगर आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम भी होगा तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है? मैं प्रैक्टिस होने के लिए करवा रहा हूँ, ठीक है? नंबर कम ज़्यादा होगा तो कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है?
Yes sir.
Exam का नाम सुनते क्या हुआ यार? बात करना बंद कर दिया तुम लोग। अरे कुछ हाँ कुछ नहीं होगा, मैं सिर्फ आपको प्रैक्टिस के लिए करवा रहा हूँ, ठीक है?
नहीं सर।
नंबर कम ज़्यादा होगा तो मैं कुछ नहीं बोलूँगा, परेशान मत होइए, ठीक है? तो अब हम लोग अब हाँ अब हम लोग देखेंगे Remote control Operation क्या होता है, ठीक है? तो अभी तक हम जो भी देखे उसमें हम लोग लोकल कंट्रोल कर रहे हैं। तो लोकल कंट्रोल मतलब क्या होगा, मोटर के पास मेरा एक स्टार्टर होगा, तो उस स्टार्टर में जाके मैं स्टार्ट या स्टॉप बटन दबा रहा हूँ तो मेरा मोटर क्या हो रहा है, ऑन ऑफ हो रहा है। लेकिन मुझे अब क्या चाहिए, Remote control चाहिए, ठीक है? तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए, Remote control चाहिए। तो Remote control में क्या होगा, Remote control में क्या होगा कि Remote control मतलब मुझे अपना रूम में कहीं भी एक दूर से एक रूम में बैठ के वहाँ पे मैं एक स्टार्ट बटन और एक स्टॉप बटन प्रेस करके मैं क्या सक, कर सकूँ, मोटर को ऑन ऑफ कर सकूँ। तो मुझे ऐसा एक सर्किट बनाना है, ठीक है? वो सर्किट मतलब इसका मतलब ये नहीं कि अगर मैं Remote control design करूँगा तो उसमें लोकल कंट्रोल ना हो पाए। मतलब सर्किट में क्या होना है, आप कहीं और बैठ के रिमोटली इसको ऑन ऑफ कर सके, या अगर आप मोटर के पास ही है तो वहाँ से भी आप मोटर को ऑन ऑफ कर सके। मतलब मैं जो सर्किट डिजाइन करना है उसमें मुझे रिमोटली भी कंट्रोल करने का ऑपरेशन मिले और लोकली भी कंट्रोल करने का ऑपरेशन मिले। तो अब हम लोग ऐसा एक सर्किट बनाने को कोशिश करेंगे, ठीक है? ठीक है, तो चलिए भाई एक ऐसा एक सर्किट एक बार बनाने देखेंगे कैसा बन सकता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये जो सर्किट है ये एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल है, ठीक है? तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं कि आपका पहला सर्किट कैसा था, तो यहाँ पे पहला आपका स्टॉप स्विच था, ठीक है? पहला आपका स्टॉप स्विच था, उसके बाद आपका यहाँ पे एक स्टार्ट स्विच था, उसके बाद एक ओवरलोड रिले था, ठीक है? यहाँ पे एक ओवरलोड रिले था, उसके नीचे क्या है आपका एक कॉन्टैक्टर था, ठीक है? तो लेकिन अब देखिए, और यहाँ पे आपका इसका पैरेलली क्या था, एक होल्डिंग कॉन्टैक्ट था, ठीक है? तो ये होल्डिंग कॉन्टैक्ट एक स्टार्टिंग है, ये स्टॉप था, और यहाँ पे ओवरलोड रिले और यहाँ पे कॉन्टैक्टर, ठीक है? तो ये हमारा पहला सर्किट था, ठीक है? तो अब हम लोग दूसरा सर्किट क्या, अब हम लोग को क्या करना है, रिमोट एक्सेस करना है। तो आप लोगों को रिमोट एक्सेस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये सब जो स्विचेस है ये सब लोकल स्विचेस है, मोटर के पास जो रहेंगे, ये स्टार्ट स्विच और ये स्टॉप स्विच मोटर के पास जो रहेगा उसके हैं। तो अब मुझे Remote control करने क्या करना पड़ेगा, पहले यहाँ पे स्टॉप स्विच है तो इसी के बगल में सीरीज में ये को स्टॉप स्विच लगाएँगे, लेकिन यहाँ ये स्विच कहाँ रहेगा, मेरा एक अलग से रूम में रहेगा, ठीक है? रूम में मेरा स्विच रहेगा, वहाँ से दो तार आके यहाँ पे आएँगे, ठीक है? लेकिन यहाँ पे स्विच की जैसा ही दिखाया, क्योंकि रूम में अगर तुम प्रेस करोगे तो वो इनडायरेक्टली यहाँ पे एक स्विच जैसा ही प्रेस होगा ना, लेकिन इसका जो बटन होगा वो मेरे रूम में होगा। उसके बाद स्टार्ट बटन जो है, स्टार्ट बटन हम लोग कैसे प्लेस करेंगे कि देखिए ये मेरा लोकल वहाँ पे मोटर के पास जो स्टार्ट बटन है वो है, तो इसका पैरेलली क्या करेंगे, रिमोट स्टार्ट बटन प्लेस करेंगे, ठीक है? तो ये बटन कहाँ रहेगा, मेरा रूम में रहेगा, ठीक है? तो मतलब आपको यहाँ पे समझना क्या है कि अगर आपको Remote कंट्रोल करना है तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा साइंस कुछ नहीं है। पहले मेरा जो स्टॉप स्विच पहले से था तो उसके बगल में एक और स्विच लगाएँगे और इस स्विच का कनेक्शन हम लोग क्या करेंगे, अलग से कहीं दूर एक और रूम में रखेंगे, ठीक है? वैसे अगर हमको स्टार्ट बटन लगाना है तो पहले जो स्टार्ट बटन है उसका पैरेलली तो एक होल्डिंग सर्किट है, तो इसका पैरेलली हमको एक रिमोट स्टार्ट बटन रखना है, ठीक है? और इस स्टार्ट बटन का भी सप्लाई बटन कहाँ रहेगा, एक और रूम में रहेगा, ठीक है? तो अब यही बहुत आसान है। अब देखिए, अब मुझे अगर रिमोटली मान लो मैं रूम से दबाया हूँ, रूम में यहाँ पे मेरा स्टार्ट बटन है, तो मैं क्या किया हूँ, रूम में स्टार्ट बटन को दबाया हूँ, प्रेस किया हूँ, तो अब मेरा क्या होगा, ये वाला कॉन्टैक्ट बंद होगा। जैसे ही ये वाला कॉन्टैक्ट बंद होगा तो ये क्या करेगा, इसको भी बंद करेगा। तो अब सप्लाई क्या हुआ, पहले ऐसा आया, इन दोनों से जाएगा मोटर को, और मेरा कॉन्टैक्टर क्या करेगा, मोटर को ऑन करेगा। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे रिलीज भी कर दूँगा, लेकिन ये मेरा कॉन्टैक्ट अभी भी ऑन में ही रहेगा, तो मेरा मोटर चलता रहेगा। अब मैं क्या किया हूँ, रूम से ही स्टॉप बटन दबाया हूँ, ठीक है? जैसे मैं रूम से ही स्टॉप बटन दबाया हूँ तो ये वाला स्टॉप बटन क्या करेगा, सर्किट को ब्रेक करेगा। तो अब यहाँ से सर्किट अगर खुल गया तो ना तो इसको सप्लाई मिलेगा, ना तो इसको सप्लाई मिलेगा, क्योंकि सर्किट यहाँ पे ब्रेक हो गया। तो मेरा मोटर कॉन्टैक्टर को भी सप्लाई नहीं मिलेगा और मेरा मोटर क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, ठीक है? अगर सप्लाई कट हो गया तब यहाँ पे भी सप्लाई नहीं मिलेगा, यहाँ पे भी सप्लाई नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत ऊपर कट हुआ सप्लाई, तो तब भी मेरा मोटर क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। फिर से ऑन करने के लिए यहाँ पे स्टार्ट बटन दबाना पड़ेगा, ठीक है? तो Remote कंट्रोल कैसे हो रहा है समझ में आया? सेम उसकी जैसे ही है, कुछ ज़्यादा कुछ नहीं है यहाँ पे। बिना वायर के आपके सिलेबस में है नहीं, बिना वायर के आपके सिलेबस में है नहीं। यहाँ पे इनका Remote कंट्रोल मतलब, मतलब ये हुआ कि यहाँ पे कौन, यहाँ पे ये, यहाँ पे कांटेक्ट रहेंगे। आपका जो सिलेबस के हिसाब से क्या होता है, Remote कंट्रोल मतलब क्या होगा, यहाँ पे ये दोनों तार यहाँ से लंबा सा तार ले जाएँगे, लंबा सा तार ले जाके जहाँ पे कंट्रोल रूम रहेगा उस रूम में एक स्विच रखेंगे, ये तार लेके आके उस स्विच को दबाएँगे। लेकिन यहाँ पे सर्किट में हम लोग क्या किए, इस स्विच को भी यहीं पे दिखा दिए। लेकिन वहाँ पे क्या होगा, यहाँ से सिर्फ़ तार जाएँगे और ये वाला स्विच जो है, ये आपका कंट्रोल रूम में रहेगा। तो ये थ्रू वायर का Remote control सिस्टम है। अब ये ये मत समझिए कि रिमोट मतलब वायर नहीं होना चाहिए। रिमोट मतलब वायर वायर नहीं होना चाहिए, ये मतलब नहीं होता है। रिमोट मतलब मोटर के पास ना होके, आप मोटर से पाँच मीटर दूर, दस मीटर दूर या एक किलोमीटर दूर, कुछ दूरी से आप अगर मोटर को ऑन ऑफ़ कर सके तो उसको रिमोट बोलते हैं, ठीक है? तो आपका जो सिलेबस में दिया है, अगर वो सेंसर बेस्ड होगा तो sensor based remote control sensor based remote control operation of a motor आएगा। लेकिन आपका कोई सेंसर बेस्ड नहीं है, आपको सिर्फ़ सिलेबस में यह दिया है कि remote control operation of a motor. तो उसमें क्या है कि नॉर्मली इंडस्ट्रीज़ में कहीं और बैठ के नहीं कंट्रोल करेंगे। इंडस्ट्रीज़ में क्या होता है, ये मोटर ये सब अगर नीचे वर्कशॉप में है तो अलग ये वर्कशॉप में सारे मोटर ये सब रहेंगे और वर्कशॉप से थोड़ा दूरी में कहीं एक कंट्रोल रूम रहेगा, C C R C C control room ऐसा रहेगा। तो ये जितने भी यहाँ से तार है वो सब आ, हैं? क्या हुआ? आवाज़ क्या कट रहा है यार? आवाज़ कट रहा है क्या? अरे तुम्हारा नेट खराब है, एक बार नेट चेक कर लेना। मेरा तो नेट सही चल रहा है, ठीक है? आज भी मैं रूम से ही ले रहा हूँ तो मेरा नेट सही है, ठीक है? तो यहाँ पे देखिए, तो वर्कशॉप और कंट्रोल रूम में ज़्यादा दूरी नहीं रहेगा, तो यहाँ से जो भी तार रहेंगे कंट्रोल सर्किट के वो सब अंडरग्राउंड से ले आके इस कंट्रोल रूम में लगा देंगे। तो अगर मैं कंट्रोल रूम से ऑन ऑफ भी कर रहा हूँ तो उसको भी Remote कंट्रोल ही बोलते हैं, ठीक है? तो सेंसर बेस्ड भी हो सकता है, ऐसा नहीं है, लेकिन सेंसर बेस्ड में कुछ नहीं होगा, वहाँ पे कुछ सेंसर रहेगा। यहाँ पे उस दिन मैं आपको जो मेरा वाला सर्किट दिखाया था ना, जैसा मैं फ़ैन ऑन ऑफ कर रहा हूँ, लाइट ऑन ऑफ करने के लिए एक सर्किट दिखाया था, वो सेंसर बेस्ड होता है। वहाँ पे आपको वाईफाई या कुछ और यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है? तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पे क्या करेंगे, एक रिमोट स्टॉप स्विच क्या करेंगे, लोकल स्टॉप स्विच के सीरीज में लगाएँगे और जो रिमोट स्टार्ट बटन है वो लोकल स्टार्ट बटन के पैरेलल लगाएँगे, ठीक है? तो अगर मुझे रिमोट लोकली करना है तो यहाँ पे स्टार्ट दबा तो ये भी बंद होगा, पुराना टेक्निक। यहाँ पे स्टॉप दबा तो पुराना टेक्निक। रिमोटली करना है तो ये स्टार्ट बटन दबाएँगे, ये वाला पुश बटन दबाएँगे, तो वही टेक्निक है। सिर्फ दो एक्स्ट्रा बटन और लेके आए, एक बटन आपको स्टॉप स्विच के बगल में आएगा और एक बटन आपका पैल स्टार्ट स्विच के पैरेलल आएगा, बाकी सब वही कहानी है, ठीक है?
Yes sir.
तो सेंसर बेस्ड भी कर सकते हैं, लेकिन आपके में इतना अपडेटेड नहीं है, ठीक है? तो ये जो है आपको वहाँ से तार लेके आते हैं, ठीक है?
सर इसको हम लोग टू वायर कंट्रोल बोल सकते हैं।
हाँ। क्या?
टू वायर कंट्रोल
थ्रू वायर नहीं कर सकते क्योंकि इसको आप Remote control ही बोलिए, ठीक है? Remote control operation of a motor ही बोलिए। बल्कि ये थ्रू वायर ही हो रहा है, वायर्स हम लोग यहाँ से ले जाके कंट्रोल रूम में कनेक्ट कर रहे हैं, वहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन आप एग्जाम में जब लिखते हैं तब remote control operation of a motor में ही लिखिए, ठीक है? अगर सेंसर यूज़ कर रहे हैं तब ये sensor based remote control operation of a motor होगा, आगे सेंसर बेस्ड आएगा, ठीक है? तो अगर सेंसर बेस्ड नहीं है, सिर्फ Remote control Operation है, मतलब वो वायर बेस्ड ही होगा। तो अलग से कहीं वायर मत लिखिए हेडिंग में, बाकी मैटर में आप लिखना है तो लिख सकते हैं, लेकिन आप अलग से हेडिंग में नहीं लिखिए, ठीक है?
सर जैसे हम लोग के पेपर में आएगा टू वायर कंट्रोल
हाँ यही लिखेंगे। अभी जो मैं आपको समझाया था कि लोकल स्विच रहेगा, वो वहाँ पे आप लिख सकते हैं, मैटर में आप लिख सकते हैं कि ये जो लोकल स्विच होते हैं, ऐसी रिमोट स्विच जो होते हैं, ये वायर फ्रॉम रिमोट लोकेशन से थ्रू वायर यहाँ पे कनेक्ट हुए रहते हैं, वो लिख सकते हैं। मैटर में लिख सकते हैं, लेकिन हेडिंग में मत लिखिए, बस वही बता रहा हूँ। क्लियर हुआ? अभी भी डाउट है? ठीक है, तो हम अगला देखेंगे interlocking ऑफ ड्राइवर्स, ठीक है? मैक्सिमम से मैक्सिमम आपका सिलेबस खत्म हो जाने, पहला वाला चैप्टर खत्म होने वाला है, ठीक है? तो interlocking ऑफ ड्राइवर्स क्या होता है, ठीक है? तो interlocking मतलब क्या होता है, किसी को पता है interlocking ऑफ ड्राइवर्स क्या होता है? किसी को भी नहीं पता? अरे ड्राइव मतलब कुछ ज़्यादा कुछ नया वो नहीं है यार, ड्राइव मतलब भी बहुत मोटर ही होता है, ठीक है? आप लोग नया शब्द सुनते ही परेशान हो जाते हो। तो ड्राइव मतलब कुछ नया कुछ नहीं है। एक मिनट, मेरा माउस कहाँ भाग गया। तो ड्राइव मतलब कुछ नया नहीं है, ड्राइव मतलब आपका मोटर ही होता है, ठीक है? कुछ ग्रुप ऑफ Motors को हम यूज़ कर रहे हैं किसी स्पेशल कुछ ऑपरेशन करने के लिए, तो उसी को वहाँ पे ड्राइव बोलते हैं, ठीक है? तो मान लो मेरे पास कोई, हाँ, जैसा लैच मशीन आपका, मान लो जैसा आपका लेथ मशीन है, अरे माइक ऑफ कर लो, जैसा आपका लेथ मशीन है, ठीक है? तो इस लेथ मशीन को रन करने के लिए मैं एक मोटर कनेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है? तो ये मोटर क्या करेगा, पावर क्या करेगा, इस लेथ मशीन को ट्रांसफर करेगा थ्रू शाफ्ट। शाफ्ट के थ्रू ही क्या होगा, जो भी ये मैकेनिकल पावर जनरेट कर रहा है वो शाफ्ट के थ्रू लेथ मशीन को सप्लाई करेगा। तो तब इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ड्राइव बोलते हैं, क्योंकि ये इस मशीन को क्या कर रहा है, ड्राइव कर रहा है, ठीक है? तो ज़्यादा कुछ उसमें नया वो नहीं है, डेफिनेशन के हिसाब से देखेंगे तो ट्रांसमिट जो करेगा उसको ड्राइव बोलते हैं, यही होता है, ठीक है? ड्राइव मतलब मोटर ही होता है, ठीक है ना? ठीक है, तो अब देखिए interlocking ऑफ ड्राइवर्स क्या होता है, कभी सुने हो interlocking क्या होता है?
अगर दो या दो से अधिक मशीन कनेक्टेड हो तो
हाँ हाँ सही बोल रहे हैं। तो सही बोल रहे हैं आप कि अगर मेरे पास दो से ज़्यादा मशीन हो, ठीक है, अगर मेरे पास दो है, थ्री है, चार मशीन हो, तो मुझे सीक्वेंस में ऑन करना है। जैसा पहला मशीन जब ऑन होगा तभी हम दूसरा मशीन को ऑन कर सकते हैं। अगर मेरा पहला मशीन ऑफ में है तो हम दूसरा मशीन को ऑन नहीं कर सकते। अगर पहला और दूसरा ऑन है तभी हम तीसरा मशीन को ऑन कर सकते। अगर ये दोनों ऑन नहीं है तो हम लोग तीसरा मशीन को ऑन नहीं कर सकते। तो ऐसा हम लॉकिंग करेंगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, interlocking बोलते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली ये इंडस्ट्रीज में यूज़ किया जाता है interlocking जो होता है, ठीक है। इंडस्ट्रीज में इसलिए यूज़ किया जाता है, कभी-कभी क्या होता है इंडस्ट्रीज में पहला एक प्रोसेस शुरू होना चाहिए, ठीक है, पहला एक प्रोसेस शुरू होना चाहिए। ये प्रोसेस शुरू होने के बाद ही हम लोग क्या कर सकते हैं, दूसरा प्रोसेस हम लोग शुरू कर सकते हैं। तो अगर पहला प्रोसेस शुरू नहीं हुआ तो दूसरा प्रोसेस भी शुरू नहीं करना चाहिए। तो वैसे समय हम लोग क्या कर सकते हैं, इन दोनों को interlocking अगर हम लोग करेंगे तो इसमें क्या होगा, जब मैं पहला वाला ऑन करूँगा उसके बाद ही मैं दूसरा वाले को ऑन कर सकूँगा। अगर पहला वाला ऑफ में है और अगर मैं दूसरा वाले को जितना भी ऑन करने की कोशिश करूँ लेकिन दूसरा वाला ऑन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा हम interlocking कर सकते हैं ड्राइवर्स को। तो अब ड्राइवर्स को ऐसा interlocking हम लोग कैसे कर सकते हैं, हमको वो चीज़ देखना है, ठीक है। तो, तो चलिए एक बार देखते हैं। तो ये नॉर्मल ऑपरेशन है, मैं अभी interlocking नहीं समझाया हूँ, ठीक है। ये आपको पता है, मान लो मेरे पास दो ड्राइवर है, ठीक है, मोटर ए को कॉन्टैक्टर ये ऑन ऑफ कर रहा है, मोटर बी को कॉन्टैक्टर बी ऑन ऑफ कर रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे स्टार्ट दबाऊंगा तो सिर्फ ये मोटर ऑन होगा, अगर मैं ये स्टार्ट दबाऊंगा तो सिर्फ ये मोटर ऑन होगा। तो अगर ये यहाँ ये मोटर ऑफ भी है तब भी ये मोटर ऑन होगा, कोई मतलब नहीं है दोनों को, क्योंकि दोनों अपना अपना इंडिपेंडेंट ऑपरेट करेंगे, ठीक है। तो ये आपका interlocking का एग्जाम्पल नहीं था, ठीक है। तो अब ये जो दूसरा आया है ये आपका interlocking का एग्जाम्पल था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए ये मेरा मोटर ये है, ठीक है, और ये मेरा मोटर बी है, ठीक है। तो अब आप देखिए, अगर मुझे पहला क्या है कि मेरा कंडीशन ये है कि मोटर ये जो है वो ऑन होना चाहिए, उसके बाद ही मैं मोटर बी को ऑन कर सकता हूँ। तो उसके लिए हम लोग कंट्रोल सर्किट कैसे बनाते हैं, तो पहले वाले में कोई डिफरेंस नहीं है, जैसा अभी तक आप सीखे हो सेम ऑपरेशन है, ठीक है। तो अब हम अगर दूसरा वाले में जाएंगे तो दूसरा वाले में क्या होगा कि जब मैं स्टार्ट बटन दबाऊंगा, ठीक है, जब मैं स्टार्ट बटन प्रेस करूंगा तो मेरा क्या होगा, ये वाला कॉन्टैक्टर क्लोज होगा। इसके साथ साथ क्या होगा, ये जो ए टू कॉन्टैक्ट है वो भी क्या होगा आपका क्लोज होगा, ठीक है। उस तब उसके बाद तब आप जब आप दूसरा मोटर ऑन करेंगे तो आराम से दूसरा मोटर ऑन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान लो मेरा पहला मोटर ऑफ़ में है तो मेरा जब पहला मोटर ऑफ़ में है तो मेरा ए वन भी ओपन होगा। तो ए वन के साथ साथ मेरा ए टू भी क्या होगा? ओपन होगा। तो उसके बाद अगर मैं दूसरा मोटर ऑन भी करूँगा तो यहाँ से अगर सर्किट क्लोज भी होगा, लेकिन कॉन्टैक्टर को सप्लाई नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सर्किट मेरा क्या है? ओपन है। ठीक है? तो ऐसा हम लोग क्या कर सकते हैं? Interlocking देखिए दोनों Motors इंटरलॉक हो गए यहाँ पे। आप आराम से देख सकते हैं। समझ में आया?
Yes sir.
मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, देखिए, जब यहाँ पे क्या होगा, मुझे ये पहला फ़र्स्ट ये ऑन होना चाहिए, उसके बाद ये ऑन होना चाहिए, ठीक है? तो पहला मैं क्या किया हूँ, इसको प्रेस किया हूँ, इसको प्रेस किया हूँ तो ये कॉन्टैक्ट क्लोज होगा और साथ साथ ये इस कॉन्टैक्ट को भी क्लोज करके रखेगा। और जब तक इस होल्डिंग सर्किट को सप्लाई मिलेगा, तब तक ये होल्डिंग सर्किट भी क्लोज करके रखेगा। उसके बाद अगर मैं दूसरा मोटर ऑन करूँगा तो आराम से मेरा दूसरा मोटर ऑन हो जाएगा। अगर मान लीजिए मेरा पहला मोटर ऑफ़ में है तो ये मेरा होल्डिंग सर्किट जो है वो ओपन रहेगा। जब पहला वाला होल्डिंग सर्किट ओपन रहेगा तो ये वाला होल्डिंग सर्किट भी क्या होगा, ओपन में रहेगा। अब दूसरा वाला मैं अगर ऑन करने के लिए कोशिश भी करूँगा, मान लो यहाँ पे क्लोज हुआ, यहाँ पे क्लोज हुआ, लेकिन ये तो ओपन है, ये इसलिए ओपन है क्योंकि ये इसके ऊपर डिपेंड होगा। अगर ये वाला होल्डिंग सर्किट बंद रहेगा तभी ये वाला बंद रहेगा। तो अगर ये वाला ओपन है तो ये ओपन में ही रहेगा। आप जितना भी यहाँ पे स्टार्ट बटन दबाइए तो ये क्लोज नहीं होने वाला, क्योंकि ये इस मोटर के ऊपर डिपेंड होगा, तो आपका ये मोटर ऑन नहीं होगा। वैसे अगर मुझे तीसरा मोटर ऑन करना है, तीसरा मोटर तभी ऑन होना चाहिए जब मेरा पहला मोटर और दूसरा मोटर ऑन हो। तो मैं क्या करूँगा, जब मैं पहला मोटर ऑन करूँगा तो ये वन ऑन होगा, दूसरा मोटर का ये टू ऑन होगा और तीसरा मोटर का ये थ्री ऑन होगा। उसके बाद जब मैं दूसरा मोटर ऑन करूँगा तो ये तो ऑलरेडी ये टू क्लोज है तो ये ऑन हो जाएगा। इसके साथ साथ बी टू को भी ये क्लोज कर देगा और तभी मेरा तीसरा मोटर ऑन होगा। अगर मान लो मेरा पहला मोटर ऑन है, दूसरा मोटर ऑफ़ है, तो पहला मोटर ऑन है तो ये थ्री तो बंद है, लेकिन ए बी टू बंद नहीं बंद नहीं होगा क्योंकि बी टू मेरा अभी भी ऑफ़ में है, तो तब भी मोटर नहीं ऑन होगा। मतलब ये वाला मोटर ऑन होने के लिए हमको तीनों, ये दोनों ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पे तीन Motors का हम लोग interlocking किए। कैसे interlocking किए, जब पहला मोटर ऑन करूँगा तो ये वाला क्लोज होगा, ये वाला क्लोज होगा और ये वाला भी क्लोज होगा। मतलब पहला मोटर ऑन हुआ तो अब दूसरा मोटर और तीसरा मोटर ऑन होने के लिए रेडी है, लेकिन अभी भी तीसरा मोटर ऑन नहीं होगा क्योंकि पहला मोटर ऑन हुआ लेकिन दूसरा मोटर भी ऑन होना चाहिए। उसके बाद जब मैं दूसरा मोटर ऑन किया हूँ तो दूसरा मोटर ऑन किया हूँ तो दूसरा यहाँ पे बी टू भी क्लोज होगा, तब मेरा तीसरा मोटर ऑन हो सकता है आराम से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या किया हूँ, तीन Motors को interlocking किया हूँ। तीन Motors को interlocking करने के लिए इसमें एक होल्डिंग सर्किट पहले वाले पे डिपेंड होना चाहिए और इसमें दो होल्डिंग सर्किट होना चाहिए, एक पहला मोटर पे डिपेंड होना चाहिए और दूसरा दूसरा मोटर पे डिपेंड होना चाहिए, ठीक है। समझ में आया?
सो ये आपका क्या होता है, interlocking होता है, ठीक है। Interlocking मतलब कितने Motors interlocking करना है। अगर आपके पास चौथा मोटर है, ठीक है, तो चौथा मोटर कैसे होना होगा, जब आप पहला वाला दबाएँगे तो पहला वाले का रिलेटेड एक स्विच होना चाहिए यहाँ पे, दूसरा वाले का रिलेटेड एक स्विच होना चाहिए, तीसरे वाले का रिलेटेड एक और होना चाहिए। तभी जब पहला ऑन करूँगा ये बंद होगा, दूसरा ऑन करूँगा ये बंद होगा, तीसरा ऑन करूँगा ये बंद होगा, तभी चौथा ऑन होगा, ठीक है। मतलब कुछ नहीं है, इस, इस जैसा दो है तो दूसरा वाला में, दूसरा वाला पहला वाले पे डिपेंड है, तो पहला वाले का लिंक करके दूसरे में एक पुश बटन लगाओ, होल्डिंग सर्किट लगाओ। अगर पहला दूसरे पे डिपेंड के तीसरे है तो पहला वाला का एक होल्डिंग सर्किट लगाओ, दूसरे वाला का एक होल्डिंग सर्किट लगाओ, तो ऐसा करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो समझ में आया? ठीक है। तो आज क्या है, इतना ही है। तो मैक्सिमम शायद आपका सिलेबस खत्म, पहला चैप्टर खत्म हुआ है शायद। हाँ नहीं यार, अभी थोड़ा और बचा है, देखता हूँ, मुझे भी याद नहीं है, मैं पढ़ाते जा रहा हूँ, देखने दीजिए। तो ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो बेसिक कंस्ट्रक्शन हो गया, कॉन्टैक्टर्स हो गया, push button station, push button station मतलब आपका पुश बटन स्विच ही है, ठीक है। मैं एक बार आपको पुश बटन स्टेशन बता देता हूँ, नहीं तो आप बाद में पूछेंगे सर ये पुश बटन स्टेशन यहाँ कहाँ से आ गया, ठीक है। तो आप देखिए पुश बटन स्टेशन मतलब क्या होता है, जैसा आपको पुश बटन स्विच समझाया था, तो एक हमारा स्विच स्टार्ट स्विच होगा, एक हमारा स्टॉप स्विच होगा, ठीक है। तो अगर मान लो मैं एक ही प्लेटफॉर्म पे तीन स्विच लगा दिया हूँ, एक मेरा मोटर को फॉरवर्ड रोटेट करने के लिए है, और एक मेरा मोटर को रिवर्स में रोटेट करने के लिए है, और एक मेरा मोटर को बंद करने के लिए है। तो इन तीनों को मिला के हमको, हम क्या बोलते हैं, पुश बटन स्टेशन बोलते हैं, ठीक है। पुश बटन स्टेशन, स्टेशन इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें तीन स्विच एक ही प्लेटफॉर्म, एक ही मोटर को कंट्रोल कर रहा है। एक स्विच क्या कर रहा है, मोटर को फॉरवर्ड रोटेट कर रहा है, एक स्विच दबाएँगे तो मोटर रिवर्स रोटेट करेगा, और एक और स्विच दबाएँगे तो मोटर मेरा स्टॉप हो जाएगा। तो तीन स्विच, तीन पुश बटन स्विच यूज कर रहे हैं एक ही मोटर पे, तो उस तीन पुश बटन स्विच को मिला के पुश बटन स्टेशन बोलते हैं, ठीक है, ठीक है ना। तो पुश बटन स्टेशन हो गया, ओवरलोड रिलेस हो गया, टाइम डिले रिलेस हो गया, प्रेशर स्विच हो गया, लिमिट स्विच हो गया, फ्लो स्विच हो गया, सिंगल फेज प्रिवेंटर हो गया, कंट्रोल कंपोनेंट्स हो गया, सिंगल लाइन और मल्टी लाइन वायरिंग डायग्राम हो गया। हुआ या नहीं हुआ है? नहीं हुआ, बता रहा हूँ, देखिए। हम्म, एक मिनट, ये आपका पुश बटन स्विच है, ये आपका सिंबल्स है, ये जो Developement Circuit है ना, ये वाला, इसी को क्या बोलते हैं, इसी, इसी को सिंगल लाइन, इसी को सिंगल लाइन का, सिंगल लाइन, Circuit बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो है ना, ये इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, थ्री लाइन सर्किट बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, ये एक लाइन, दूसरा लाइन और तीसरा लाइन, और थ्री लाइन या इसको ही हम लोग मल्टी लाइन सर्किट बोल सकते हैं, ठीक है। मतलब इसको छोड़ के इसको भी आप मल्टी लाइन सर्किट बोल सकते हैं, टू लाइन या मल्टी लाइन, मल्टी मतलब एक से ज़्यादा, मतलब इसको मत बोलिए, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मल्टी लाइन सर्किट बोलते हैं, ठीक है। मैं नाम नहीं बताया हूँ लेकिन आपको सब कुछ पता रहता है, ठीक है। तो आपका हो गया, ठीक है। अब इसमें दो तीन टॉपिक्स बचे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ, अभी खत्म, खत्म हो गया है, ठीक है। तो उसके बाद instantaneous and continuous operation, interlocking arrangement हो गया। और तो यहाँ पे एक छोटा सा एक टॉपिक बचा है, ये वाला देखता हूँ, instantaneous and continuous operation and holding. और यहाँ पे आपका purpose of control of electrical machine एक बार वो फिर से समझा दूँगा, ठीक है। तो मंडे को एक और छोटा सा क्लास होगा जिसमें जो छोटे छोटे टॉपिक्स छूटे वो समझ पता, पता पढ़ लेंगे। उसके बाद आपका पहला चैप्टर खत्म हो जाएगा मंडे को, ठीक है। तो, तो कुछ भी छूटा है तो बता दिया करिए, ठीक है। मुझे अगर कुछ छूटता है तो मुझे बता दिया करिए, ठीक है, ठीक है। कुछ छूटता है तो बता दिया करिए, ठीक है।
जी सर।
तो मैं वहाँ पे रिकॉर्डिंग बंद, वहाँ पे मैं यूट्यूब का वीडियो, यूट्यूब का मैं वीडियो बंद कर दे रहा हूँ, ठीक है। हम्म, एक ठीक है, एक मिनट, हाँ पहले स्ट्रीमिंग एंड करने दीजिए।